Hello students, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ बेटा सभी अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। तो बेटा जैसा कि हमने अपनी लास्ट वीडियो में ही स्टार्ट किया है अपना 6thclass की NCERT Science book का फर्स्ट चैप्टर, ठीक है, जिसमें हमने क्या पढ़ रहे हैं, हमें जिसके बारे में भोजन कहाँ से आता है उसके बारे में पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो हमने दो टॉपिक पढ़ लिए थे, एक तो कि भोजन में मतलब कहाँ से आता है, ठीक है, तो हमें ये पता चला भोजन के अंदर विभिन्न खाद्य पदार्थ कौन-कौन से हैं और उनके स्रोत क्या हैं उन खाद्य सामग्री के, क्योंकि जो खाद्य पदार्थ जो हम खाते हैं वो विभिन्न प्रकार की सामग्री से बनते हैं, तो वो सामग्री आती कहाँ से है उनके स्रोत के बारे में हमने पढ़ लिया, ठीक है। आज हम क्या जानेंगे कि भोजन के रूप में पौधे के भाग और जंतु उत्पाद, ठीक है। तो जो भोजन होता है, ठीक है, उसमें अलग-अलग तरीके के पदार्थ सामग्री पड़ती हैं, वो हमने पढ़ी, लेकिन वो कौन-कौन से भाग पड़ते हैं, ठीक है, जंतुओं के या फिर पौधों के, तो उसके बारे में हम पढ़ेंगे आज, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। कंप्लीट देखना बेटा ताकि आपको अच्छे से समझ आए, और कोई डाउट रहे तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो आप मेरे से। पौधे हमारे भोजन का एक मुख्य स्रोत हैं। तो बेटा ज़्यादातर हम चीज़ें जो खाते हैं वो किससे बनी हुई खाते हैं, पौधों से प्राप्त हुई वस्तुओं से बना के खाते हैं, ठीक है। हम पौधों के कौन-कौन से भाग का उपयोग खाद्य पदार्थ के रूप में करते हैं, तो आज हम यही पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो कौन-कौन से का करते हैं, हम पत्तियों वाली अनेक सब्जियां खाते हैं, ठीक है, जैसे तुमने पालक देखा होगा, पुदीने की पत्तियां भी खाते हो, ठीक है। तो कुछ पौधों के फलों के भोजन के रूप में खाते हैं, कुछ फलों को खाते हैं, जैसे तुमने केले देखे या फिर आम हो गए, ठीक है, टमाटर हो गए, ये सब क्या है, फल हैं। देखे सुनने में तो तुम्हें लगता होगा टमाटर तो सब्जी होती है, लेकिन आके आप बड़ी क्लासेज में जाओगे बेटा तो तब पढ़ोगे कि ये फल के अंदर आते हैं, ठीक है। कभी हम जड़ तो कभी तना, कभी पुष्प को भोजन के रूप में खाते हैं, ठीक है। तो तुमने देखा होगा बेटा पुष्प की भी सब्जियां बनती है, जैसे कि कनेर की हो गई, कनेर के फूलों की सब्जियां बनती हैं, ठीक है, या सीताफल के फूलों की सब्जियां बनती हैं, ठीक है, या कुछ और भी चीज़ें बनती हैं। और क्या करते हैं, मतलब कि जड़ होती है बेटा, जैसे गाजर खाते हो तुम, वो क्या एक तरीके की जड़ है। तना खाते हो, ठीक है, तने से भी जैसे कि तुम देखते होंगे ड्रम स्टिक वगैरह, तो कुछ उनको भी खाते हैं, ठीक है। तो ये सभी मतलब अल-, अलग-अलग भागों को हम खाते हैं पौधों के, ओके। तो कभी आपने सीताफल, सीताफल को ही खासी फल भी बोला जाता है, के फूलों को चावल के, चावल की पिट्ठी में डुबोकर, ठीक है, चावल की पिट्ठी का मतलब क्या बेटा, चावल का पाउडर बनाया, फिर उसका पेस्ट बनाया, ठीक है, उस पेस्ट के अंदर हमने फिर क्या डाला, चावल वो सीताफल के जो फूल थे उनको डाला और उनको तलकर क्या बनाया, पकौड़ी बनाई, ठीक है। तो आपने कभी खाई है? मैंने तो कहीं कभी नहीं खाई, लेकिन ठीक है, तो हम इसका प्रयत्न कर सकते हैं बनाने का, ओके। तो कुछ पौधों के दो या दो से अधिक भाग खाने योग्य होते हैं, ठीक है। तो बेटा पौधों के जो हैं अल-, अनेक भाग हमने अभी देखे खाने योग्य होते हैं, ठीक है। तो जैसे कहीं पर पुष्प खाते हैं, किसी की कलियों की सब्जियां बनती हैं, ठीक है, किसी किसी के तने भी यूज होते हैं, जैसे तुमने देखा चटनियाँ बनती हैं तो उसमें क्या डलता है, जो पुदीना होता है, उसकी टहनियों को भी हम पीसते हैं, ठीक है। और पत्ते जैसे पालक के पत्ते हो गए, सरसों के हो गए, इन सब का पत्तों का भी प्रयोग करते हैं, जड़ों का भी प्रयोग किया जाता है, ठीक है, जैसे गाजर वगैरह हो गई या मूली वगैरह, तो ये सब, ओके। तो कुछ पौधों के दो या दो से अधिक भाग, यानी कि एक ही पौधे की कई चीज़ें भी यूज होती हैं, ठीक है। जैसे कि सीताफल के फूलों का यूज हुआ खाने में, और साथ ही सीताफल का भी यूज होता है, ठीक है, वो फल हो गया उसका, तो खाने योग्य होते हैं। उदाहरण के लिए सरसों के बीज हमें तेल प्राप्त होता है, जो सरसों के बीज होते हैं बेटा उनसे हमें तेल प्राप्त होता है, ठीक है। एवं इसकी पत्तियों का उपयोग साग बनाने के लिए किया जाता है, ठीक है, तो एक से अधिक का प्रयोग होता है। अब कि उपयोग होता है, क्या आप केले के पौधों के विभिन्न भागों के बारे में सोच सकते हैं जिन्हें हम भोजन के रूप में लेते हैं, ठीक है। तो बेटा जो केले के होते हैं, मतलब कि पौधे के विभिन्न भाग, उनका भी हम प्रयोग क्या करते हैं, अलग-अलग तरीके से खाने में करते हैं, ठीक है। क्या आप किसी अन्य पौधे के बारे में सोच सकते हैं जिनकी दो या दो से अधिक भाग खाए जाते हो? तो बेटा ऐसे तो बहुत सारे हैं, ठीक है, तो आप उनके बारे में भी सोच सकते हो। अब यहाँ पर बेटा पहेली जानना चाहती है कि हमारे भोजन में पौधे और जंतु के अलावा भी क्या कोई अन्य स्रोत हैं, तो हम वही पढ़ेंगे, ठीक है। तो क्रियाकलाप फोर में क्या है, सारणी 1.3 में सूचीबद्ध सभी खाद्य पदार्थों में से उन संघटकों को छांटिए जिनका मुख्य स्रोत क्या है, पौधे। हमने ऊपर बनाई थी बेटा कि खाद्य मतलब खाद्य पदार्थ था, फिर उसमें क्या क्या सामग्री पड़ी वो थी, और वो सामग्री हमें किससे प्राप्त हुई, हमने वो पढ़ा था उस सारणी में। अब हमें क्या जानना है कि जो जिनका स्रोत सिर्फ पौधे हैं उन सामग्री की सूची बनानी है, ठीक है। तो पौधे के किन भागों से प्राप्त होती है और उसमें एक कॉलम ये बनाना है, इन खाद्य पदार्थों और पौधों से के भागों को सारणी 1.4 में सूचीबद्ध करना है। जैसे कि यहाँ पर तुम्हें उदाहरण के तौर पर दिखाया भी गया है कि पहले तुमने क्या लिखा, खाद्य पदार्थ, ठीक है, जो जिसका मुख्य स्रोत क्या है, पौधा है। जैसे कि बैगन का भरता हो गया बेटा, वो किससे प्राप्त होता है, बैगन वो होता है पौधों से, ठीक है। तो क्या हो गया उसका एक संघटक बैंगन हो गया। मिर्च मसाले डलते हैं बेटा उनमें या कोई अन्य चीज़ें, वो भी हमें किससे प्राप्त होती हैं, पौधों से प्राप्त होती हैं, ठीक है। तेल, मूंगफली, सरसों, सोयाबीन या किसी भी ये चीज़ें डलती हैं, ठीक है, उसको बनाने के लिए, तो ये भी हमें पौधों से प्राप्त होती है। लेकिन किस भाग से प्राप्त होती है, तो जो बैंगन होता है बेटा वो तो फल होता है उस पौधे का, और जो मिर्च मसाले हैं ये भी क्या होते हैं, फल होते हैं उस मतलब कि पौधे के, ठीक है। और जो तेल, मूंगफली, सरसों, सोयाबीन का जो तेल बनता है वो बनता है बेटा बीजों से, ठीक है। तो उस पौधे के, जैसे सरसों का तेल है वो किससे बिना, जो सरसों के बीज हैं उनको पीस कर निकाला जाता है तेल, ठीक है। तो हमने ये जाना कि हमें किस किस भाग से क्या क्या प्राप्त होता है, ये भी जान लिया हमने। अब यहाँ पर बेटा अपने आसपास के अनजान पौधों पर यह देखने के लिए परीक्षण न करें कि वे खाने योग्य हैं, कभी-कभी वे विषैले भी हो सकते हैं। तो हमें कहीं से भी जब हमें किसी पौधे के बारे में ना पता हो तो हमें उनके अलग-अलग भागों को नहीं खाना चाहिए। जैसे कि मैंने अभी बताया कि हम अलग-अलग भागों को खाते हैं, तो कभी तुम सोचो कि हम तो खा सकते हैं, तो हर मतलब हर पौधे के हर भाग नहीं खाए जाते, ठीक है, कुछ विषैले भी होते हैं, तो हमें ये नहीं करना चाहिए।
अब क्रियाकलाप फाइव में क्या दिया गया है बेटा कि मूंग अथवा चने के कुछ सूखे बीज लीजिए, ठीक है। तो ये जैसे मूंग हो गए, ऊपर चने दिखाए गए थे, तो अब इनमें से कुछ बीजों को जल में भरकर एक पात्र में डाल दीजिए, ठीक है। तो हमने कुछ चने लिए, उसमें जल डाला पात्र के अंदर और उसमें वो बीज डाल दिए, ठीक है, चने या दाल के किसी के भी। एक दिन के लिए छोड़ दिया, अगले दिन जल को पूरी तरह निकाल दिया फिर हमने, और बीजों को गिलास में रहने दिया, उन्हें एक गीले कपड़े से लपेट कर एक और रख दिया। फिर हमने उनको क्या किया, पानी निकालने के बाद एक कपड़े में, गीले कपड़े में लपेट कर रख दिया, ठीक है। अब क्या आप बीजों में कुछ परिवर्तन देखते हैं? तो बेटा थोड़ी देर बाद या कुछ दिनों बाद उसमें देखो इस तरीके की सफ़ेद सफ़ेद वो दिखने लगती हैं, ठीक है, कलियाँ सी, ठीक है। ये एक छोटी छोटी संरचनाएं हैं जो बीजों से बाहर निकल आती हैं, ठीक है। तो यही यदि हाँ, तो अगर आपने ऐसा देखा है तो बेटा ये बीज को क्या करती हैं, अंकुरित कर देती है, ठीक है। तो हम कह देते हैं बीज अंकुरित हो गए, क्योंकि बीजों से ही बेटा क्या होते हैं, नए पौधे बनते हैं, ठीक है। अगर हम इसको ज़मीन में डाल देंगे तो इससे नया पौधा उगाएगा, ठीक है। और ये बहुत ही अच्छे होते हैं हमारी सेहत के लिए। अगर हम इनको ज़मीन में भी ना डालें, इनको ऐसे कच्चे भी खा सकते हैं, ठीक है। यदि नहीं, अगर बेटा अंकुरित नहीं हुए गीले कपड़े में लपेटने के बाद एक दिन के बाद भी, तो फिर से बीजों को क्या करेंगे, पानी में धोएंगे, पानी से निकालने के बाद फिर से गीले कपड़े से ढक के रख देंगे, अगले दिन उसमें ज़रूर निकल आएंगे, ठीक है। क्या उस दिन आपने बीजों को से बाहर निकलता हुआ एक छोटी सी अंकुर दिखाई दिया? तो बेटा आपको वो दिखाई देगा, ठीक है, आपने देखा भी होगा। अंकुरों को सावधानी से धोकर आप इन्हें खा सकते हैं, ठीक है। हम इनको खा सकते हैं, कुछ तो खाते भी होंगे। ये उबाल, उबाले भी जा सकते हैं बेटा, और इनमें कुछ मसाले वगैरह मिलाकर स्वादिष्ट अल्प आहार के रूप में, यानी कि छोटे से नाश्ते के रूप में हम इसको खा सकते हैं, ठीक है। तो ये रहे बेटा चने के बने हुए, ठीक है। तो ये तो आपने खाए भी होंगे ये वाले। क्या आप जानते हैं कि शहद कहाँ से प्राप्त होता है? तो हमने बेटा सब्जियों के बारे में, फलों के बारे में जाना, अब हम शहद भी खाते हैं। तो शहद कहाँ से आता है बेटा? तो यह कैसे उत्पादित होता है? और क्या आपने एक मधुमक्खी का छत्ता देखा है जहाँ बहुत सी मधुमक्खियाँ भिन भिनाया करती हैं, ठीक है, सबने देखा होगा बेटा, ओके। तो नहीं देखा किसी ने तो वो यहाँ पे देख लो, ओके। जहाँ बहुत सी मधुमक्खियाँ भिन भिनाया करती हैं, मधुमक्खियाँ फूलों से मकरंद, ठीक है, मकरंद क्या होता है, मीठा रस होता है, एकत्र करती हैं, एकत्रित करती हैं, ठीक है। ये मकरंद कहाँ से आता है बेटा? जो तुमने फूल देखा था, ठीक है, तो उसके बीच में जो वो होता है बेटा, वहाँ पर मकरंद होता है। तो वहाँ से ये मधुमक्खियाँ क्या करती हैं, उसको चूसती है और वहाँ से लाकर यहाँ पर इकट्ठा करती रहती है। क्यों करती है बेटा इसको भंडारित अपने छत्ते में, ठीक है, और ये कहाँ से लाती हैं? तो फूल जो होता है, फूल और उनका मकरंद वर्ष के केवल कुछ ही समय से में ही उपलब्ध होता है, ठीक है। तो तुमने देखा होगा कि कुछ पौधों पे फूल जो आते हैं वो कुछ ही समय के लिए आते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब मकरंद भी कुछ ही समय के लिए आएगा। तो इसलिए क्या करती हैं, जैसे आप सब देखते होंगे कि आप सब गेहूँ क्या करते हो, पूरे साल थोड़ी ना होते हैं, तो आप उनको इकट्ठा करके रख लेते हो ताकि पूरे साल आप उसको गेहूं का इस्तेमाल कर सको, ठीक है, रोटियां बनाने के लिए कुछ भी, तो वो हम इकट्ठा करके रख लेते हैं। ऐसे ही ये भी अपने खाने के लिए इसको इकट्ठा करके रख लेती हैं अपने छत्ते में, ठीक है। अतः मधुमक्खियाँ इस मकरंद का भंडारण कर लेती हैं ताकि पूरे वर्ष इसका वो उपयोग कर सके, ठीक है। हम ऐसे छत्तों में से मधुमक्खियों द्वारा भंडारित भोजन का शहद के रूप में उपयोग करते हैं, ठीक है। फिर इसमें हम भी यूज कर लेते हैं इसको, ओके।
अब बेटा फोर्थ क्या है, वन पॉइंट फोर्थ टॉपिक, जंतु क्या खाते हैं, ठीक है। अभी तो हमने खाद्य सामग्री कहाँ से आई, कैसे आई, कौन कौन से भाग से खाते हैं वो पढ़ा। अब जंतु क्या खाते हैं बेटा, क्या आपके घर में कोई ऐसा पालतू पशु है जिसकी आप देखभाल करते हो, जैसे कि कुत्ता हो गया, बिल्ली हो गई, भैंस हो गई या बकरी हो गई, ठीक है। फिर आप इसकी जानकारी भी अवश्य होगी कि पालतू पशु या पालतू जानवर क्या खाते हैं, ठीक है। अन्य जंतु क्या खाते हैं, और जो होते हैं जैसे पालतू हो गए और अन्य हो गए, उनके बारे में आज हम जानेंगे कि वो क्या-क्या खाते हैं, ठीक है, या अंदाज़ा लगाएंगे। क्या आपने कभी गिलहरी, कबूतर, छिपकली या छोटे-छोटे से कीट या कीड़े होते हैं उनको खाना खाते देखा है? तो तुमने देखा होगा बेटा, जैसे चींटियों को देखते हो तुम, सामान लेके जाती हैं खाने के, मी-, मीठे को ज़्यादा लेकर जाती हैं वो, ठीक है। तो ये रही बेटा गिलहरी, ये भी क्या करती है, छोटे-छोटे फल फ्रूटों को भी खाती है या इधर उधर से कुछ भी उसको खाने की चीज़ें मिल जाती हैं तो वो खाती है, ठीक है। सारणी 1.5 में अनेक जंतुओं के नाम लिखे हैं, उनमें से कुछ जंतुओं द्वारा खाए जाने वाले भोजन भी लिखे, लिखे हैं, ठीक है। सारणी में रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, ठीक है। तो बेटा कुछ तो यहाँ पर दिए गए हैं, कुछ आपको पूर्ति करने के लिए बोला गया है। तो भैंस होती है बेटा, वो क्या खाती है, घास खाती है, खली खाती है। खली क्या होता है, जो सरसों होती है बेटा, सरसों के बीच मैंने अभी बताया था तेल निकलता है, तो जैसे मौसमी का जूस निकालते हैं तो उसमें से कुछ कचरा निकलता है ना, ऐसे ही सरसों का तेल जब निकालते हैं तो बाद में कुछ कचरा निकलता है, तेल अलग हो जाता है सरसों के बीज से, और जो कचरा रह जाता है उससे खली बनती है, ठीक है, जिसको ये जंतु खाते हैं, ठीक है। अनाज खाती हैं, पत्तियाँ खाती हैं। बिल्ली, बिल्ली क्या खाती है बेटा, छोटे जंतु खाती है, पक्षियों को खाती है और दूध भी पीती है। चूहा भी बेटा ऐसे क्या करता है, घर में रोटी वगैरह हो गई, कोई भी सब्जी वगैरह, उन सब चीज़ों को खाता है, ठीक है। शेर क्या हो गया बेटा, मांस वगैरह खाते हैं, बाघ भी मांस खाता है, ठीक है। ऐसे ही मकड़ी भी क्या करती है, छोटे छोटे कीटों को खाती है। तुमने देखा होगा कई बार मकड़ी के जालों में कई तरीके के छोटे छोटे कीड़े या मतलब इस तरीके के फंसे होते हैं, ठीक है, वो उनको खाती हैं। छिपकलियाँ खाती हैं बेटा, मक्खी वगैरह हो गई, छोटे छोटे कीटे मच्छर, इन सबको खाती है। गाय क्या खाती है, घास वगैरह। ऐसे मनुष्य क्या खाते हैं, आप ये सब चीज़ें लिख सकते हो यहाँ पर, ठीक है। मनुष्य क्या खाते हैं, पेड़ पौधे जंतुओं से प्राप्त होती हैं जो चीज़ें वो खाते हैं। तितलियाँ क्या खाती है, मकरंद वगैरह कह दो आप फूलों से, ठीक है। कौवा क्या खाता है, ये सारी चीज़ें आप लिख दोगे यहाँ पर, ओके। अब इनको लिखने का क्या कारण है, क्यों लिख रहे हैं हम इनको, क्या जानना चाह रहे हैं हम, तो हम जानना चाह रहे हैं बेटा क्रियाकलाप सेवन में जो बताया कि फिर, फिर से सारणी 1.5 को ध्यान से देखिए और इसके जंतुओं को तीन वर्गों में विभाजित कीजिए। तो जो जो हमने खाना लिखा उस खाने के आधार पर कि कौन क्या खाता है उसके आधार पर हम इनको तीन वर्गों में बांटते हैं, ठीक है। तो जो केवल पौधे या पादप उत्पाद खाते हैं, ठीक है, यानी कि जो पौधों से बनी हुई चीज़ें ही खाते हैं या पौधों को खाते हैं, तो वो आते हैं बेटा शाकाहारी जंतु के अंदर, ठीक है, उनको शाकाहारी जंतु बोलते हैं। यहाँ कुछ जंतु ऐसे हैं जो दूसरे प्राणियों को खाते हैं, तो कुछ ऐसे होते हैं बेटा जो दूसरे प्राणियों को खाते हैं, ठीक है, तो उनको किस वर्ग में रखा जाता है, मांसाहारी जंतु में, ठीक है। क्या आप कुछ ऐसे जंतुओं को जानते हैं जिनका भोजन पौधे भी होते हैं और जंतु भी होते हैं, वो दोनों को दोनों ही होते हैं उनके, ठीक है, तो उनको तीसरे वर्ग में रखा जाता है। वो कौन सा होता है, सर्वाहारी, ठीक है, जो सब कुछ खाते हैं, ठीक है।
आप इन्हें सारणी 1.6 के अनुसार तीन अलग अलग वर्गों में लिखिए, ठीक है। तो आपको क्या करना है बेटा, इसमें तुम्हें इसमें यहाँ पर बोला गया है कि जो तुमने यहाँ पर देखे हैं ये, इन सभी को यहाँ पर लिखना है तीन वर्गों में, ठीक है। इसमें इसमें क्या करोगे, जो शाकाहारी है जैसे गाय हो गई, भैंस हो गई, ठीक है, इस तरीके से आप यहाँ पर लिख दोगे, ओके। और जो मांसाहारी हो गए जैसे शेर हो गया, बाघ हो गया, ठीक है, छिपकली हो गई, इस तरीके से। और सर्वाहारी में बेटा कौवा है, वो क्या करता है बेटा, जो जैसे कोई जंतु वगैरह मर जाते हैं सड़क पर देखते होंगे तो उस पर लग जाते हैं ना, वो उसको खाते हैं, या फिर मनुष्य भी इसके अंदर आते हैं, क्योंकि वो क्या करते हैं बेटा, शाकाहारी भी होते हैं और मांसाहारी भी, कुछ मांस भी खाते हैं, ठीक है, तो इसमें सर्वाहारी में आ जाते हैं। ऐसे ही अलग अलग तरीके के बेटा आ जाएंगे। लेकिन जो शेर वगैरह हो गए वो सिर्फ मांस खाते हैं, ठीक है। अब बेटा पहेली जानना चाहती है कि सारणी 1.6 में भरते समय मनुष्य को आपने किस वर्ग में रखा। तो बेटा मनुष्य को हम तीनों वर्ग में भी रख सकते हैं या फिर सर्वाहारी में भी रख सकते हैं, ठीक है, क्योंकि कुछ शाकाहारी होते हैं, कुछ मांसाहारी और कुछ दोनों ही होते हैं, ठीक है, तो तीनों में भी हम रख सकते हैं उसको। अब बेटा हम जानते हैं कि हमसे बहु हम हम में से बहुत से ऐसे लोग हैं जिन्हें पर्याप्त भोजन नहीं मिलता। हम हमें ऐसे उपाय खोजने की आवश्यकता है जिनके द्वारा देश के अधिक से अधिक खाद्य उत्पादन किया जा सके, ठीक है। तो बेटा आप सब जानते हो कि कुछ को अभी भी हमारे देश में भोजन नहीं मिल पाता, तो हमें कुछ ना कुछ इस तरीके के उपाय ढूंढने की आवश्यकता है जो क्या कर सके, हमारे देश में सभी को एक भोजन उपलब्ध करा सके, ठीक है। यदि पर्याप्त नहीं होगा, बल्कि हमें और सिर्फ यही पर्याप्त नहीं होगा कि सिर्फ भोजन का उत्पादन कर लिया, खाद्य पदार्थों का उत्पादन कर लिया, बल्कि हमें उसे ऐसे उपाय खोजने चाहिए जिनसे यह सुनिश्चित हो सके कि यह भोजन हम में से प्रत्येक को आसानी से प्राप्त हो जाए, ठीक है। ये भी हमें सुनिश्चित करना होगा। तो बेटा ये था आपका पूरा चैप्टर, ओके। यहाँ पर हमने क्या पढ़ा वो जान लेते हैं। संघटक क्या होते हैं बेटा, जो भी कोई सामग्री होती है, पदार्थ बनता है, खाद्य पदार्थ, उसमें जो जो उपयोग की जाती हैं सामग्री, उनको क्या बोल देते हैं, उसका संघटक बोल देते हैं, ठीक है। खाद्य क्या होता है बेटा, खाने योग्य जो पदार्थ होते हैं। मकरंद जो हमें फूलों से प्राप्त होता है, मीठा रस। अंकुरित बीज बेटा जो हम जल में भिगोकर बीजों से जो कलियां निकल आती हैं उनको अंकुरित बीज बोलते हैं। शाकाहारी जो केवल पौधों से बनी वस्तुएं खाते हैं, पौधों से प्राप्त, और मांसाहारी जो सिर्फ जंतुओं से प्राप्त वस्तुओं को खाते हैं। सर्वाहारी जो ये दोनों खाते हैं, पौधों और जंतुओं से प्राप्त वस्तुओं को, ओके। और बेटा हमने इसमें सारांश, हमने कुल मिलाकर पढ़ा क्या है वो जान लेते हैं। भारत के विभिन्न प्रदेशों में खाए जाने वाले भोजन में बहुत अधिक विविधता है, मतलब कि हमारे देश में अलग अलग तरीके का भोजन खाया जाता है, ठीक है। हमारे भोजन का मुख्य स्रोत बेटा दो ही चीज़ें हैं, पौधों से प्राप्त होता है या जंतु से, मुख्य स्रोत, ठीक है। जो जंतु केवल पादप खाते हैं वो शाकाहारी, जो जंतुओं को खाते हैं मांसाहारी, और जो दोनों को खाते हैं वो सर्वाहारी, ठीक है। तो ये आपका था चैप्टर भोजन कहांसेआताहै, उसका स्रोत क्या है, हम क्या खाते हैं, जंतु क्या खाते हैं, ठीक है, और जंतु को किस किस कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। उम्मीद करती हूँ आपको एक एक चीज़ें अच्छे से समझ आ गई होंगी। फिर भी अगर कोई डाउट रह जाता है तो आप मेरे से कमेंट बॉक्स में पूछ लेना, ठीक है। तो इस वीडियो में बेटा इतना ही। अपना जो नेक्स्ट चैप्टर होगा नेक्स्ट वीडियो में स्टार्ट करेंगे। तब तक के लिए ऐसे ही हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you.